ओवरव्यू, शायद ये उम्र भर चलने वाली दोस्ती की शुरुआत है। दोस्त आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन ये नया दोस्त हर सुख दुख में आपका साथ देगा। अगर किसी को आपकी मदद की जरूरत है और वो खुलकर आपसे नहीं कह पा रहा है तो आपको आगे बढ़कर उसकी मदद करनी चाहिए। आपके द्वारा की गई मदद से आपका दोस्त बहुत खुश होगा। रोमांस, आज आप फैसला करेंगे कि अपने साथी के साथ संबंध लंबे समय तक चलाएं अथवा नहीं। अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने व निर्णय लेने के लिए ये उत्तम समय है। करियर, आज वास्तु के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को सही अवसर मिल सकते हैं, जो कि विदेश से भी हो सकते हैं। इन्हें हाँ कहने से पहले आपको अपने विकल्पों की पड़ताल कर लेनी चाहिए। इससे सिर्फ सफलता नहीं वरन आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। फाइनेंस, आज के दिन आपके लिए जमीन खरीदना तथा इसके लिए पैसा जुटाना कोई मुश्किल नहीं होगा, परंतु अंतिम निर्णय लेने से पहले आपको चाहिए कि बाजार के हालात की जांच पड़ताल कर लें। हेल्थ, आपको साधना के लाभ सुनकर आश्चर्य होगा। आज आप अपने दिमाग को शांति दे सकते हैं क्योंकि यह उपयुक्त समय है। साधना आपको अपना अच्छा असर आने वाली अवधि और लंबी अवधि दोनों में दिखाएगी। ओवरव्यू, आज आप बहुत खुश रहेंगे। आपकी खुशियों में कोई बाधा नहीं आएगी। शायद आपको पता नहीं कि आपका सकारात्मक व्यवहार आपके काम में दिखाई देगा। इससे आपके सहकर्मी भी आपसे प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकेंगे। आपको इस समय का पूरा फायदा उठाते हुए अपने सभी अधूरे कामों को पूरा कर लेना चाहिए। रोमांस, आज आप नकारात्मक विचारों से परिपूर्ण रहेंगे। आपका साथी आपकी रोमांस भरी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरेगा। आपको चाहिए कि आजकल चल रहे आपसी रिश्ते के बारे में आप कोई निर्णय लें। यदि आप उस रिश्ते को खत्म करना चाहते हैं तो ईमानदारी से अपना इरादा व्यक्त कर दें। करियर, लंबे समय से चली आ रही आपकी कोई इच्छा आज पूरी हो सकेगी। विद्यार्थियों का परीक्षा परिणाम बहुत अच्छा रहेगा। अपने परिणाम से उन्हें खुशी व आश्चर्य दोनों ही होंगे। जो लोग व्यवसाय में हैं वो पाएंगे कि उनके लंबे समय के कुछ लक्ष्य पूरे हो रहे हैं। इसके लिए आपको खुद को शाबाशी देनी चाहिए क्योंकि इसे पाने के लिए आपने बहुत मेहनत की है। फाइनेंस, आज आपको कुछ आर्थिक फायदा मिलने के संकेत हैं। यदि आपने इंश्योरेंस या फिक्स्ड डिपॉजिट में सही इरादे से पैसा लगा रखा है तो वह लंबे समय में लाभ देगा। इस तरह आपको अतिरिक्त धन की प्राप्ति हो सकती है। ये भी हो सकता है कि कोई विदेश से आपके लिए कोई बड़ी सौगात भेज दे जिसकी आप सोच भी नहीं रहे थे।
आपकी सफलता से आपके कुछ सहकर्मी ईर्ष्या कर सकते हैं, लेकिन आपके काम के क्षेत्र में आपकी साख बढ़ेगी। हेल्थ, यह आपका तनावपूर्ण समय रहा है, जिसकी वजह से आपकी सेहत पर प्रभाव पड़ा है। आज आपको महसूस होगा कि आप खुद को जरूरत से ज्यादा ऑफिस के कार्यों में व्यस्त कर रहे हैं। आज तनाव कम करें और पर्याप्त नींद के लिए समय निकालें। आप अपने दिमाग तथा शरीर को आराम दें ताकि आप कल फिर से नई ऊर्जा के साथ काम शुरू कर सकें। इसलिए आज चिंता न करें। ओवरव्यू, आज आपका किसी से नया रिश्ता कायम हो सकता है। ये प्रेम से संबंधित रिश्ता नहीं होगा, बल्कि दोस्ती या गुरु शिष्य का रिश्ता होगा। आज आपकी जिंदगी में कोई ऐसा व्यक्ति आएगा जो आपका सही मार्गदर्शन करेगा। देखें ये रिश्ता आपको कहाँ ले जाता है। साथ ही उस व्यक्ति के प्रति आभार प्रकट करें जो आपका मार्गदर्शन कर रहा है। रोमांस, जिससे आप शादी करना चाहते हैं, आज उसकी ओर से आपको सकारात्मक संकेत मिल सकता है। आप आज अपना भाग्य आजमा सकते हैं और शादी का प्रस्ताव रख सकते हैं। अगर अनुकूल उत्तर तुरंत नहीं मिलता तो धीरज रखें और उसके लिए कोशिश करते रहें। करियर, यदि आपने किसी नवीन नौकरी के लिए आवेदन दिया है तब आज कोई शुभ समाचार अपेक्षित है। यदि आपने आवेदन नहीं दिया है तो आज का दिन उस आवेदन को भरकर भेज देने का है। आज के दिन अपनी आजीविका को लेकर किसी न किसी नवीन योजना का श्री गणेश कीजिए। फाइनेंस, पैसे की भरपूर आवक दिख रही है। बहुत पहले आपने कोई निवेश कर रखा था, उससे आज बड़ा लाभ मिलने वाला है। यह अचानक ही होगा, आप खुशी से उछल ही पड़ेंगे। हेल्थ, अगर आज आप काफी देर तक कंप्यूटर पर बैठे हैं तो आज ही जाकर अपनी आंखों की जांच कराएं। ध्यान रहे, आप ज्यादा देर तक स्क्रीन पर बैठकर काम ना करें और अपनी आंखों को आराम दें, वरना सर दर्द की परेशानी बराबर बनी रहेगी। आज अपनी आंखों का खास ख्याल रखें और कोई परेशानी पड़ने पर दवा जरूर लें। ओवरव्यू, आज आप पाएंगे कि सत्ता से जुड़े लोगों के साथ आपके संबंध बहुत प्रगाढ़ हैं। इनमें से कोई व्यक्ति आज आपकी मदद को आगे आएगा। जरूरत पड़ने पर इनकी मदद लेने से पीछे ना रहें, लेकिन ये बात भी ध्यान में रखें कि भविष्य में जरूरत पड़ने पर आपको उनके एहसान का बदला चुकाना पड़ेगा। रोमांस, अपने मन के पार्टनर से मिलने का ख्याल आपको आज उलझाए रखेगा। आपका धीरज और दृढ़ता आज या कल आपके लिए अच्छा परिणाम लाएंगे। अगर आप अपनी पसंद और प्राथमिकता पर अडिग रहेंगे तो निश्चित है कि वैसा पार्टनर आपको जल्द ही मिल जाएगा।
करियर, यदि आप फैशन के जगत से ताल्लुक रखते हैं तब आज का दिन विशेष फलदायी है। आज का दिन जनसंपर्क में बीतेगा, जिससे लोगों से मिलना जुलना और सेमिनार व वर्कशॉप आदि में भाग लेना हो सकता है। फाइनेंस, अगर आप अपने रहन सहन में बदलाव या किसी नई जगह घूमने की सोच रहे हैं तो आज इसकी शुरुआत के लिए बढ़िया दिन है। कोई नई नौकरी मिल सकती है या कोई नया व्यापार शुरू कर सकते हैं। इस सिलसिले में आपको किसी नई जगह की यात्रा करनी पड़ सकती है। आप इस मौके का जमकर लुत्फ उठाइए, दुनिया देखिए। हेल्थ, आज आप आराम पर ध्यान दें और खुद पर तनाव ना आने दें। पर्याप्त नींद लें। आपका ऊर्जा स्तर, मूड और स्वास्थ्य सभी में फायदा होगा। ओवरव्यू, आज आपका भाग्य ही आपको सफलता दिलाएगा। आज सब कुछ आपकी इच्छा के अनुसार ही होगा। आपको लगेगा कि ये सब आपकी मेहनत से न होकर आपके सौभाग्य की वजह से हो रहा है। इस समय का पूरा लाभ उठाएं। रोमांस, आज अपने प्रेमी के साथ आप यादगार पल बिताएंगे। सभी परेशानियों को पीछे छोड़कर साथ घूमने से संबंध में नई मजबूती आएगी। करियर, यदि आपने सिविल सेवा की परीक्षा दी है तब आज का दिन कुछ अच्छी खबर आपके लिए ला सकता है। आप धैर्य और उत्तेजना के साथ इस दिन की प्रतीक्षा कर रहे थे। आपका दिन शुभ हो। फाइनेंस, आज आय के कई स्रोतों से धन आने की संभावना है। आज वह दिन है जिससे आपको लंबी अवधि के लिए किए गए पूंजी निवेश से लाभ होने वाला है। यदि आप किसी खाद्य सामग्री अथवा अनाज के व्यवसाय में हैं तो आज का दिन लाभकारी है। आप देखेंगे कि आज आपको अपने किए गए कठिन परिश्रम का फल मिलने वाला है। ये लाभ आपके अतिरिक्त कोष के माध्यम से स्वागत योग्य हो सकता है। हेल्थ, आज आप शारीरिक और मानसिक तौर से अच्छा महसूस करेंगे। कोई बड़ी रुकावट नहीं आएगी। आपको दर्द जैसी तकलीफ भी नहीं होगी और आपका मन भी अच्छा रहेगा। आज के दिन बस अच्छी सेहत पर ध्यान दें। ओवरव्यू, इस समय आपके रिश्तों में और विश्वास बढ़ेगा। आप अपने प्रियजनों के नजदीक आएंगे और अपनी जिंदगी में उनके महत्व को जान पाएंगे। पहले आप उन पर इतना ध्यान नहीं देते थे, लेकिन अब उनको गले लगाकर पहले की सभी शिकायतें और दूरियां मिटा दें। फिर देखें इससे आपकी जिंदगी में कितना बदलाव आएगा। रोमांस, एक नए साथी के लिए आपके मन में रोमांटिक विचार उत्पन्न होंगे। आप यदि इस दोस्ती को आगे ले जाना चाहते हैं तो घबराइए मत, क्योंकि ये समय रोमांटिक संबंधों के विकास के लिए उत्तम है। करियर, आज आपको लगेगा कि आपका व्यवसाय बढ़ रहा है। ये सिर्फ आपकी मेहनत का नतीजा है। ऐसे ही आगे बढ़ते रहें, भविष्य में इससे आपको बहुत लाभ होगा। आपको अपनी मेहनत के लिए अपने साथियों से भी प्रोत्साहन मिलेगा।
फाइनेंस, काम का बोझ आपको व्यस्त तो रखेगा, लेकिन भविष्य में यह और भी बढ़ने वाला है, क्योंकि एक नया व्यवसाय भी शुरू होने के संकेत हैं। इसलिए अपनी मानसिक क्षमता को बढ़ाने के लिए भी कुछ उपाय करें, ताकि नए विचार काम आएं और आप और कमाई कर सकें। हेल्थ, आज आपका स्वास्थ्य कुछ बेहतर रहेगा, क्योंकि आप चिंता करनी छोड़ देंगे। इससे आप अपनी ऊर्जा का सही इस्तेमाल कर सकेंगे। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें। आपके लिए हितकर होगा कि आप अपना समय फालतू चीजों में नष्ट न करें, क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव डाल सकता है। इस समय आपको अपना आत्मविश्वास बढ़ाना होगा, जिससे आप अपने कार्यों को क्षमताओं के अनुकूल कर सकें। ओवरव्यू, एक के बाद एक समस्या के कारण आपकी मानसिक शांति भंग हो सकती है। इसका उपाय ये है कि आप एक-एक करके ही समस्याओं को सुलझाएं। अगर आपसे ये समस्याएं नहीं सुलझ रही हैं तो उन लोगों से मदद लें जिन पर आप विश्वास कर सकते हैं। मुश्किलों को लेकर ज्यादा परेशान न हो, क्योंकि इनका आना जाना तो लगा ही रहता है। रोमांस, आज अपने प्रेम संबंध के विकास पर ध्यान दें। आपका ध्यान कई दिशाओं में बटा हुआ है, किंतु इस समय सभी प्रयास अपने साथी को महत्वपूर्ण महसूस कराने में लगाने चाहिए। भविष्य में इसका लाभ अवश्य मिलेगा। करियर, काम में सफलता मिलने के कारण आपके व्यावसायिक सपने पूरे हो सकेंगे, लेकिन फिर भी आपको मेहनत जारी रखनी चाहिए व अपनी सोच को सकारात्मक रखने की कोशिश करनी चाहिए। अपनी सफलता से प्रेरणा लेकर आप और मेहनत से काम कर सकते हैं। अपने सपनों को पूरा करने के लिए आपको पूरे मन से काम करने की कोशिश करनी चाहिए। फाइनेंस, जमीन जायदाद की खरीद फरोख्त इन दिनों आपके लिए लाभकारी सिद्ध हो सकती है। जमीन की कीमत बढ़ती जा रही है और आगे भविष्य में यह बढ़ती ही जाएगी। अतः जमीन जायदाद खरीदने में पूंजी निवेश करें तथा पहले ली हुई जमीन बेचें जिसमें आपको अच्छी आमदनी हो सकती है, परंतु बुद्धिमत्तापूर्वक निवेश करने की आवश्यकता है। ऐसे में आप देखेंगे कि आपकी मूलभूत पूंजी में वृद्धि हो रही है। हेल्थ, आज आप अपनी डाइट को सुधारने का लक्ष्य बना सकते हैं। जैसे कि हो सकता है कि आप ताजे फल, ताज़ा और घर में पका खाना खाएं। हो सकता है कि आज आप शाकाहारी भोजन ही खाएं। इस बदलाव से आपकी सेहत अच्छी रहेगी और आपकी पाचन संबंधित परेशानी भी दूर हो जाएगी। ओवरव्यू, अपने कौशल व हिम्मत से आप अपने रास्ते में आने वाली सभी परेशानियों को हल कर लेंगे। आपकी इन खूबियों का जादुई असर होगा, वह सारी परेशानियां खुद ही खत्म हो जाएंगी। अपना उत्साह बनाए रखें, क्योंकि इसी से आपकी सारी परेशानियां खत्म हो सकेंगी।
रोमांस, अगर आप पार्टनर के सामने अपने प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो आज ना करें। अगर वह व्यक्ति आपका दोस्त या अपेक्षित है, लेकिन आप उतना निकट नहीं हैं, तो निर्णय लेने से पहले दोबारा सोचें। हो सकता है कि आप बहुत जल्दबाजी में गलत रास्ता अपना रहे हों। करियर, आज विद्यार्थी अगर अपने करियर को लेकर किसी उलझन में हैं तो उन्हें किसी निपुण करियर सलाहकार से बात करनी चाहिए। ध्यान रहे कि आप सही सलाहकार का चुनाव करें जो कि आपको अच्छी सलाह दे सके। इस सलाह का पूरा लाभ उठाएं, सब कुछ सही होगा। फाइनेंस, अपने व्यवसाय में होने वाले छोटे मोटे उतार चढ़ाव से आप विचलित न हों। व्यवसाय में अच्छी सफलता के लिए आप निरंतर कठिन परिश्रम करते रहें। आपके आसपास के लोग आपके व्यवसाय के तरीकों की सराहना करेंगे। अतः आप उन महत्वपूर्ण व्यवसायियों से व्यवसाय के अच्छे गुण अपनाने की कोशिश करें। वे व्यक्ति जो आश्वस्त हैं कि व्यवसाय के प्रति समर्पित हैं तथा वे आर्थिक जोखिम उठाने को तैयार हैं, उन्हें अच्छे व्यवसाय के अवसरों की कोई कमी नहीं है। हेल्थ, जिन्हें दिल और रक्त संचार की बीमारी है, आज से उनके लिए अच्छे दिन शुरू हैं। उन्हें अपने इलाज की वजह से सकारात्मक परिणाम नजर आएंगे। अब आपको आशा की किरण दिखाई देगी, क्योंकि अब पुरानी बीमारियां ठीक होने लगी हैं। आप अपने इलाज को लगातार चलाते रहें और अपने खान पान पर ज्यादा ध्यान दें। तले भुने खाने से दूर रहें। ओवरव्यू, आज आपके घर में कोई सामाजिक समारोह हो सकता है। ये आपके लिए एक अवसर होगा अपने दुखों और चिंताओं को भुलाने का और अपने प्रियजनों के साथ मजे करने का। आप इससे बहुत तरोताजा महसूस करेंगे। रोमांस, पिछले दिनों से जिन सामाजिक या पारिवारिक समस्याओं से आप परेशान हो रहे हैं, वे आज दूर हो जाएंगी। इस मौके का फायदा उठाएं और अपने परिवार को ये एहसास दिलाएं कि आप उन्हें कितना प्यार करते हैं और उनकी शुभकामनाओं का आदर करते हैं। इस कारण आज आपका पार्टनर भी आपकी खातिरदारी करेगा। करियर, अपनी सही जगह प्राप्त करना आपके लिए आसान नहीं होगा, क्योंकि आप एक जगह से दूसरी जगह घूमते फिर रहे हैं। आज आप सोच रहे हैं कि आप अपनी सुविधा के दायरे से बाहर निकलकर कोई नया करियर शुरू करें। आप जिस पदवी पर हैं वहां आपको अच्छा नहीं लग रहा है और इसकी दिनचर्या से आप थोड़े बोर भी हो गए हैं। आप अब भी सही नौकरी की तलाश में हैं। आज अपने काम के बारे में जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें, लेकिन अपने सभी विकल्पों के बारे में सही से सोच लें। फाइनेंस, आज आपको आर्थिक मामलों में कोई गहरा झटका लग सकता है। अगर किसी कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो वहां से मनाही हो सकती है और आपको पैसे के लिए कोई और रास्ता ढूंढना पड़ जाए, लेकिन वहां से तो पैसा नहीं मिलेगा जहां से आप उम्मीद बांधे हैं। हेल्थ, अपनी बीमारी को दूर करने के लिए आप तरह तरह के नुस्खे अपनाएंगे। एलोपैथिक दवाइयां आपको संतुष्ट नहीं कर पाएंगी, इसलिए हो सकता है आप आयुर्वेदिक इलाज कराएं। आप वही इलाज कराएं जिस पर आपको भरोसा हो और आपको आराम मिल जाए। आपको जल्द ही राहत मिलेगी।
ओवरव्यू, आज आपकी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। आज आप अपने परिजन अथवा दोस्तों के साथ किसी खुशी का उत्सव मनाएँगे या फिर कहीं बाहर घूमने जाएँगे। साथ गुजारे ये पल हमेशा मीठी यादों के रूप में आपके साथ रहेंगे, इसलिए आज आप खूब मजे करें। रोमांस, आज आपस में पैदा हुए मतभेदों को अनदेखा करें व गुस्सा थूक दें। अपनी सहनशीलता के कारण दूसरों की गलतियों को नजरअंदाज कर दें, माफ कर दें। फिर देखिए, यही सहनशीलता आपके प्यार भरी जिंदगी की नींव होगी। मतभेदों को बढ़ावा देने से आपस की दूरियाँ बढ़ेंगी, जो कि तनाव का कारण होंगी। करियर, आपके सहकर्मी आपका जीना दूभर कर सकते हैं। आज अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। कार्यालय में ध्यान रखें कि आपकी पीठ के पीछे क्या हो रहा है। जिस बड़े प्रोजेक्ट को आप पाने की उम्मीद कर रहे थे, उस पर आपके सहकर्मियों की नजर है। इस समय आपके लिए ये अच्छा है कि आप अपने काम पर पूरी तरह से जुट जाएँ। आपके उच्च अधिकारी आपकी मेहनत को जरूर पहचानेंगे और ये अवसर आपको ही देंगे। फाइनेंस, अगर आप शेयर बाजार में काम कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। आपका आर्थिक पक्ष आपके लिए मजबूत बना रहेगा। आज के दिन आप काफी सुरक्षित महसूस करेंगे। हेल्थ, आज आप किसी से किसी समस्या से संबंधित सलाह लेंगे। हो सकता है ये सलाह आपको परिवार में से कोई दे या फिर कोई विश्वसनीय मित्र या फिर पढ़ा लिखा सलाहकार आपको दे। जिससे भी आपको ये सलाह मिलेगी वो आपकी परेशानी को दूर करने के लिए लाभकारी होगी। ओवरव्यू, आप में रचनात्मकता कूट कूट कर भरी है। आज के दिन आप इसका पूरा इस्तेमाल कर सकते हैं। आप बहुत लंबे समय से कुछ अभिव्यक्त करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। आज के दिन का प्रयोग करके आप अपनी रचनात्मकता को अभिव्यक्त कर सकते हैं। अपने साथी के साथ रोमांस का मजा लेने के लिए छोटी-छोटी बातों पर शिकायत करने से बचना होगा। ऐसा करने से आप में सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास होगा व आपका साथी आपके साथ सुरक्षित महसूस करेगा। समय रहते ऐसा करने से भविष्य के लिए आपके संबंधों की नींव मजबूत हो जाएगी। करियर, इस समय आप खुद को अपने कार्यालय में बहुत प्रभावी पाएँगे। आज आपका लीडर होने का हुनर अपने चरम पर होगा और दूसरे लोग इस बात की सराहना करेंगे। आपके सितारे ऐसी स्थिति में हैं कि आपको अपने इस हुनर को प्रदर्शित करने के लिए और अधिक जिम्मेदारियाँ लेनी होंगी। फाइनेंस, अगर आप अपने कार्यक्षेत्र और आर्थिक क्षेत्र में अपनी स्थिति मजबूत करना चाहते हैं तो यह बहुत जरूरी है कि आप रचनात्मक और अपने मिजाज के लोगों के साथ साझेदारी करके चलें। इससे आपको अपनी योग्यता साबित करने का भी मौका मिलेगा।
आपके हित में है कि आप नित नई आ रही तकनीक की जानकारी रखें। इस तरह आप जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर तो चलेंगे ही, आप अपनी क्षमता भी साबित कर पाएंगे। यह सही समय है कि आप अपनी रचनात्मक ऊर्जा को अपना आर्थिक लक्ष्य पाने की तरफ लगाएं। समय को अपने पक्ष में करने का सबसे बढ़िया रास्ता है अपनी ऊर्जा को सकारात्मक दिशा में लगाना। हेल्थ, आज रोड पर चलते समय आपको अपना ख्याल रखना होगा, भले ही आप वाहन चला रहे हों या नहीं। ध्यान रहे, तेज वाहन चलाने से आप खुद को और दूसरों को भी खतरे में डाल सकते हैं। इसलिए आज आपको विवेक युक्त, समझदार और सतर्क होकर रहना होगा। आज का दिन आपके लिए शुभ नहीं है, खासकर अगर आप यात्रा पर जाना चाहते हैं तो। ओवरव्यू, आज का दिन अपने परिजनों के साथ बिताने के लिए शुभ है। आज आप उनके साथ मिलकर कई मनोरंजक गतिविधियों में भाग लेंगे। आज आप किसी पारिवारिक समारोह में भी भाग लेंगे। अपनी व्यस्त दिनचर्या से समय निकालकर इस समारोह में भाग अवश्य लें। इससे आपको बहुत खुशी मिलेगी, जिसे कि आप ताउम्र भूल नहीं पाएंगे। रोमांस, अपने साथी को अपनी भावनाओं से अवगत कराने पर आप आपसी रिश्तों को और मजबूत बनाएंगे। आपके विचारों की अभिव्यक्ति से न केवल आज बल्कि भविष्य में भी मार्ग सुगम हो जाएगा। आपको सावधानी पूर्वक व्यवहार करना होगा। कटु शब्दों से अपने रिश्तों में खटास न आने दें। सदैव ध्यान रखें कि सच्चाई, ईमानदारी और प्यार ही आपसी रिश्तों की डोर को मजबूत बनाता है। करियर, आप काम से संबंधी एक छोटी सी यात्रा करेंगे, संभवतः विदेश में। आपको अपने स्वभाव पर संयम रखते हुए सारे काम करने होंगे व अपनी प्रतिभा सिद्ध करनी होगी। सारे लक्ष्यों को आप अच्छे से पूरा कर पाएंगे। साथ ही ये आपके लिए उन्नति का एक अच्छा मौका भी होगा। आज आर्थिक मामले और निवेश के मामले में आप खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे। आज किया गया निवेश बिल्कुल सुरक्षित है और आपको लगेगा आपकी आर्थिक स्थिति तो संभल ही रही है, बल्कि लंबे समय के लिए आपको आमदनी का भी रास्ता मिल गया है। हड़बड़ाहट में कोई फैसला ना लें, जैसे चल रहे हैं ठीक है। हेल्थ, आज आप कुछ व्यस्त रहेंगे, आप खुद को भी समय नहीं दे पाएंगे। आप इसे नजरअंदाज न करें, बल्कि 20 मिनट को ऑफिस में ही टहलें जरूर।